हेल्प से कैसे रेन वाला इफेक्ट बना सकते हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CSS की हेल्प से कैसे बना सकते हैं। तो गाइज मैं बताना चाहूँगा कि वो वीडियो आपने नहीं देखा तो ज़रूर चेकआउट करना, क्योंकि उसी कोड को मैं बेसिकली मैंने कुछ उसका कोड लिख चुका है, ठीक है। ये जो अभी आपको इमेज दिख रही है, इस पे जो कलर है और ये जो ब्लिंकिंग लाइट्स हो रही है बीच में, ये सिंपल इसका जो भी कोड है उसको मैंने लिख चुका है, इसको मैं बार बार रिपीट नहीं करूँगा। और अगर ये आपको सिंपली कोड देखना है कैसे काम कर रहा हो तो उस पहले वाले वीडियो को आप सिंपली देख लेना। ओके, मैं जल्दी से बिना टाइम वेस्ट के विजुअल स्टूडियो को ओपन करता हूँ। ओके, और इसके अंदर मैंने सिंपली भी ये जो वही कोड है जो मैंने वहाँ पे लिख रखा था, मैं सिंपली इसको स्टाइल वगैरह को अभी हटा देता हूँ, क्योंकि स्टाइल मैं इंटरनल CSS का ही यूज़ कर रहा हूँ सिंपल। ओके परफेक्टली। तो गाइज अब करेंगे क्या, सिंपली मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे आके आ, देखो बहुत ही सिंपल है, हमको जावास्क्रिप्ट के साथ तो खेलना ही नहीं है, हमको CSS के साथ खेलना है। मैंने सिंपली यहाँ पे मैंडी आफ्टर कर रखा है, यहाँ पे मैंने बिफोर नहीं कर रखा। तो सिंपली मैं करूँगा क्या, थोड़ा कोड को जूम कर लेता हूँ। देखो सिंपली यहाँ पे मैं चलता हूँ डॉट मैन अंडरस्कोर डिव और सिंपली मैं यहाँ पे बिफोर का बिफोर लगा दूंगा सिंपल, ठीक है, इस टाइप से। ओके, पोजीशन हम एब्सोल्यूट कर देंगे इसकी, एंड मैं सिंपली कंटेंट इसका नन कर दूंगा। ये आपको लिखना ही पड़ता है जब भी आप एडवांस CSS का यूज़ करते हो लाइक स्यूडो एलिमेंट्स, तो इसके अंदर ये आपको लिखना ही पड़ता है। और विड्थ आप सिंपली इसकी हंड्रेड परसेंट कर दो, हाइट इसकी हंड्रेड परसेंट कर दो, ठीक है। ओके, अभी गाइज मैं आपको बताऊं वो ट्रिक क्या थी। ट्रिक ये है कि अगर CSS की हेल्प से आपको रेन का इफेक्ट चाहिए तो सिंपल मेरे पास एक इमेज है rain dot P N G, okay, इसी को मुझे इंक्लूड करना है। तो मैं काम करूँगा बैकग्राउंड इमेज का यूज करते हुए सिंपली URL type करते हैं और rain dot P N G है उसको मैंने यहाँ पे लेके आ गया है, ठीक है। अभी मैं इसको चलाता हूँ तो आप लोग नोटिस कर रहे हैं यहाँ पे वो इफेक्ट है वो मेरे सामने परफेक्टली आ रहा है। मतलब एक इमेज मेरे पास यहाँ पे आ चुकी है। गाइस ये सिंपल सी एक इमेज है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। हमने जावास्क्रिप्ट से डायनेमिक चीज़ बनाई थी, लेकिन ये सिंपली एक स्टैटिक इमेज है। तो देखो अभी सिंपल इसको एनिमेशन करवाना, तो animation A N M A N M, और मैं इसको कर देता हूँ सिंपली एक बार के लिए पॉइंट थ्री सेकेंड्स लीनियर और इनफाइनाइट। ओके सिंपली अब मैं सिंपली इस एडवा एनिमेशन को यहाँ पे डिफाइन करूँगा। तो at the rate key frames identifiers, identifier की जगह आपको लिखना सिंपली एनिमेशन का नाम लाइक ए एन एम, हमारे एनिमेशन का नाम है ए एन एम, और इसके अंदर मैं जीरो परसेंट पे एक प्रॉपर्टी ऐड कर दूंगा, then मैं सिंपली हंड्रेड परसेंट पे एक प्रॉपर्टी ऐड कर दूंगा। ओके, अभी आपको करना क्या है, ये जो इमेज यहाँ से आपको दिख रही है, इस इमेज को आपको जो आप रेन वाली इमेज है इसको आपको सिंपली पोजीशन टॉप से लेफ़्ट टॉप से बॉटम एंड हल्का सा आपको लेफ़्ट की राइट की तरफ आपको सिंपली इसको मूव करना है। टॉप से बॉटम की तरफ एंड हल्का सा राइट की तरफ आपको सिंपली मूव करना है, तो वो एनिमेशन आपको दिखेगा। कैसे करोगे आप? इसमें सिंपली बैकग्राउंड पोजीशन का यूज कर सकते हो। बैकग्राउंड पोजीशन ओके, मैं जीरो परसेंट दे रहा हूँ एंड जीरो परसेंट दे रहा हूँ, ये क्लियर है सभी को। अब सिंपली मैं बैकग्राउंड पोजीशन देता हूँ यहाँ पे और मैं इसको देता हूँ थर्टी परसेंट टॉप लेफ्ट, ठीक है, hundred percent bottom right, perfectly. अब जैसे मैं इस प्रोग्राम को यहाँ पे आके रन करूँगा, सो ऑल राइट गाइज, ये आप लोग नोटिस कर सकते हो, ये इफेक्ट मेरे सामने परफेक्टली आ चुका है, ठीक है। ऐसा लग रहा है जिससे यहाँ पे रेन का इफेक्ट यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। लेकिन वो सिंपली एक इमेज ही है, इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं बाय यूजिंग CSS। इतना सही था, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं था। और हमने वो देखा था सारा कोड, तो हमने देखा था ये ब्लिंकिंग लाइट्स कैसे हो रही है। इसका कोड गाइज मैंने लिख ही चुका है, उस प्रीवियस वाले वीडियो को एक बार आप जरूर जरूर चेकआउट कर लेना। तो बस गाइज आज इस वीडियो कितना ही। Thank you guys so much, take care, bye bye.